हाय हेलो फ्रेंड, मैं हूं हेमेंद्र शर्मा, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल paper hacker पे। देखेंगे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं, ठीक है, BCom पार्ट फर्स्ट ईयर का, ठीक है, BCom पार्ट फर्स्ट ईयर का सेकंड सेमेस्टर है जो कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग का है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को रखा गया है इस पेपर में। इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रखे गए हैं जो कि आप लोगों को लास्ट तक देखना है क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और आज जो हम आपके लिए कराने वाले हैं, आज हम जो आपके लिए क्वेश्चंस कराने वाले हैं वो काय पे कराने वाले हैं, खाता बही पे आधारित क्वेश्चंस कराने वाले हैं, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और सभी के सभी objective question हैं, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और वीडियो को लाइक तथा शेयर जरूर करते रहिएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो देखते हैं क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चंस हमारा क्या रहने वाला है, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, पहला क्वेश्चन दिया है खाता बही है, ठीक है। तो खाता बही क्या है जल्दी से बताएंगे, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है कि खाता बही क्या है। चार ऑप्शन दिया है आपके सामने। पहला ऑप्शन दिया है मुख्य पुस्तक, दूसरा ऑप्शन दिया है सहायक पुस्तक, तीसरा ऑप्शन दिया है स्मरणार्थ पुस्तक और चौथा दिया है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो रहने वाला है वो क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे दोस्तों। दोस्तों हम देख सकते हैं इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है ना, जो राइट आंसर रह सकता है वो क्या रह सकता है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रह सकता है, मुख्य पुस्तक। क्या है, कह रहा है कि खाता बही क्या है, तो खाता बही क्या है, मुख्य पुस्तक है, एक पुस्तक। अगर हम देखें इंग्लिश में देखें तो इंग्लिश में क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल बुक, ठीक है, principal book option number A हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी देखते रहिएगा साथ साथ में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पर, उसको देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, वह पुस्तक जिसमें सभी खाते स्थायी रूप से रहते हैं वो कहते हैं, ठीक है। तो वह पुस्तक जिसमें सभी खाते स्थायी रूप से रहते हैं उसको कहते हैं, क्या कहते हैं जल्दी से बता देंगे। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है दोस्तों जल्दी से बता देंगे। चार ऑप्शन दिए हैं आपके सामने। पहला दिया है रोजनामचा, दूसरा दिया है खाता बही, तीसरा दिया है लाभ हानि खाता और चौथा दिया है आर्थिक चिट्ठा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बताएंगे और इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी देखते रहेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला है वो दोस्तों क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, खाता बही। अगर इंग्लिश में बोले तो लीडेज, ठीक है ना, लीडेजर, ठीक है, लीडेजर हमारा राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, दिया है सभी पुस्तकों का राजा खाता बही में रहता है, ठीक है। कह रहा है कि सभी पुस्तकों का राजा किस में रहता है, खाता बही में रहता है। जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से जवाब देंगे।
चार ऑप्शन दिया आपके सामने, व्यक्तिगत खाता, दूसरा दिया है वास्तविक खाता, तीसरा दिया है नाममात्र खाता और चौथा दिया है व्यापार के सभी खाते। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो देख सकते हैं दोस्तों, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है, कह रहा है कि सभी पुस्तकों का राजा खाता वही में रहता है, तो किसमें रहता है? व्यापार के सभी खाते। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, जिसमें व्यापार के सभी खाते हों। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है, दिया है खाता वही क्या है, कह रहा है खाता वही क्या है, तो इसको जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, खाता बही क्या है। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, खाता बही क्या है, प्रधान बही है। ऑप्शन नंबर बी हमारा, सी हमारा राइट आंसर रहेगा। क्या है? प्रिंसिपल बुक। इंग्लिश में पहले भी बता चुके हैं, हिंदी में भी बता चुके हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहने वाला है, प्रधान बही, ठीक है। कि कह रहा है कि खाता बही क्या है, तो खाता बही क्या है, प्रधान बही है। Option number C principal book, ठीक है। अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया है, क्या दिया है, बैंक खाता का नाम शेष इंगित करता है। बैंक खाता का नाम शेष इंगित करता है, तो किस में करता है, जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे, इसका राइट आंसर देंगे। क्या रहने वाला है राइट आंसर, जल्दी से बता देंगे। चार ऑप्शन है आपके सामने, चार ऑप्शन दिए हैं, राइट आंसर क्या रहने वाला है। पहला ऑप्शन दिया है बैंक को देय रकम, दूसरा ऑप्शन दिया है बैंक द्वारा दिया गया ऋण, तीसरा ऑप्शन दिया है बैंक में रोकड़ शेष और चौथा दिया है इनमें कोई नहीं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका, जल्दी से जवाब दे देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहने वाला है, बैंक में रोकड़ शेष, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगर इंग्लिश में बोले तो cash balance in the bank, ठीक है, cash balance in the bank, option number C हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। इंग्लिश वाले स्टूडेंट देखते रहिएगा साथ साथ में। अगला देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हमारा, कह रहा है रोज नामचा से नाम तथा जमा मदों को खाता बही में हस्तांतरण करने की क्रिया को कहते हैं। जल्दी से बताएंगे क्या क्या कहते हैं, जल्दी से राइट आंसर देंगे, राइट जवाब देंगे, क्या रहने वाला है इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। पहला ऑप्शन दिया है वर्गीकरण, दूसरा दिया है खतौनी, तीसरा दिया है प्रक्रियाकरण और चौथा दिया है संक्षिप्तीकरण, ठीक है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, जल्दी से जवाब दे देंगे सभी लोग। देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला है वो हमारा क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, खतौनी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी खतौनी। अगर इंग्लिश में बोले तो पोस्टिंग, ठीक है, पोस्टिंग, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगला देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है उसको देखेंगे।
देखेंगे क्वेश्चन, क्वेश्चन दिया हमारा, किसी खाता के शेष को जानने की प्रक्रिया को कहते हैं। किसी खाता के शेष को जानने की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए खतौनी, ऑप्शन नंबर बी योग करना, ऑप्शन नंबर सी समायोजना, ऑप्शन नंबर डी शेष निकालना। ठीक है, तो जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? किसी खाता के शेष को जानने की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? देख लेंगे दोस्तों, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी शेष निकालना। ठीक है, बैलेंसिंग। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इंग्लिश में बोले तो बैलेंसिंग, हिंदी में बोले तो शेष निकालना। ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? खाता बही को सामान्यतया कहा जाता है। खाता बही को सामान्यतया कहा जाता है, क्या कहा जाता है? राइट जवाब देंगे इसका, इसका राइट जवाब देंगे सभी लोग। देखेंगे चार ऑप्शन दिए हैं। पहला दिया है खातों की गौण बही, दूसरा ऑप्शन दिया है खातों की मुख्य पुस्तक, तीसरा ऑप्शन दिया है खाता की सहायक बही और चौथा ऑप्शन दिया है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे दोस्तों। देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, खातों की मुख्य पुस्तक। ठीक है, अगर इंग्लिश में बोले तो प्रिंसिपल बुक ऑफ अकाउंट्स। ठीक है, principal books of accounts, option number B हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगला देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया है, देख लेते हैं। दिया है खाता बही में दर्शाए जाते हैं, खाता बही में दर्शाए जाते हैं क्या, जल्दी से बताएंगे कौन से खाते दर्शाए जाते हैं खाता बही में। जल्दी से राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका जल्दी से बता देंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर डी। ठीक हो, देखो वास्तविक खाते ये भी बुक में ही दर्शाए जाते हैं, दूसरा क्या हो जाएगा व्यक्तिगत खाते ये भी दर्शाए जाते हैं और नाममात्र खाते ये भी दर्शाए जाते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। ठीक है, अगर बोलें तो इंग्लिश में ऑल ऑफ this accounts. ठीक है, अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है खाता बही का मुख्य उद्देश्य है। खाता बही का मुख्य उद्देश्य है, तो क्या उद्देश्य है जल्दी से बताएंगे, इसका राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे।
देखेंगे खाता वही का मुख्य उद्देश्य है, तो क्या है? तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहने वाला है। एक स्वभाव के सभी व्यवहारों का सामूहिक परिणाम बताना, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, देखेंगे क्वेश्चन क्या दिया है। क्वेश्चन दिया है खाता बही में पृष्ठ संख्या लिखी जाती है। खाता बही में पृष्ठ संख्या लिखी जाती है, किसकी लिखी जाती है? जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? चार ऑप्शन दिए हैं आपके सामने। खाता बही में पृष्ठ संख्या लिखी जाती है, तो राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका? तो देख सकते हैं दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर इसका रहने वाला है वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, नकल बही या पंजी की, ठीक है, किसकी लिखी जाती है? नकल बही खाता की या फिर पंजी की। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है नाम मात्र खाता का डेबिट शेष इंगित करता है। नाम मात्र खाता का डेबिट शेष इंगित करता है, तो क्या इंगित करता है? जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे। क्या रहने वाला है इसका? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बताएंगे। देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, तो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए, व्यापार के व्यय और हानियां। व्यापार के व्यय और हानियां हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है उसको देखेंगे। देखेंगे क्वेश्चन हमारा क्या दिया, क्वेश्चन दिया है व्यक्तिगत खाते का डेबिट शेष इंगित करता है। व्यक्तिगत खाते का जल्दी से बताएंगे। पहला था नाम मात्र खाते का, अब क्या है व्यक्तिगत खाते का, ठीक है। तो बताएंगे व्यक्तिगत खाते का डेबिट शेष इंगित करता है, किस पे करता है? ऑप्शन नंबर ए देय राशि पर, ऑप्शन नंबर बी प्राप्य राशि पर, ऑप्शन नंबर सी हाथ में रोकड़, ऑप्शन नंबर डी प्राप्य बिल, ठीक है। तो जल्दी से राइट आंसर देंगे, इसका क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला वो क्या रहेगा हमारा? Option number B, option number B यानी कि प्राप्य राशि है। अगर इंग्लिश में बोले तो इंग्लिश में बोले तो अमाउंट रिसीवेबल, ठीक है ना, amount receivable, option number B C हमारा, सॉरी ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है।
अगला बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पर दिया है, व्यक्तिगत खाते का डेबिट शेष इंगित करता है। व्यक्तिगत खाते का डेबिट शेष इंगित करता है, बस वही है, दो बार रिपीट हो गया क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है। प्राप्त राशि ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हमारा, दिया है सहायक बही सहायक बहियों के बहियों से खाता बही में प्रविष्टियों को ले जाने की प्रक्रिया को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जल्दी से जवाब देंगे, इसका राइट आंसर देंगे। सहायक बहियों से खाता बही में प्रविष्टियों को ले जाने की प्रक्रिया को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? चार ऑप्शन दिया आपके सामने, राइट आंसर क्या रह सकता है इसका? पहला ऑप्शन दिया है रोज नामचाकरण, दूसरा ऑप्शन दिया है खतौनी, तीसरा ऑप्शन दिया है हस्तांतरण और चौथा ऑप्शन दिया है संक्षिप्तीकरण। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, तो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी रहेगा खतौनी, इंग्लिश में बोले तो पोस्टिंग, ठीक है। अगला बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे दोस्तों, ठीक है। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। तो देखते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पर आ गया है, उसको देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, नकल बही से डेबिट एवं क्रेडिट पक्ष के मदों को खाता बही में अंतरित करने की प्रक्रिया कहलाती है, ठीक है। तो क्या कहलाती है? जल्दी से राइट जवाब देंगे, इसका राइट आंसर देंगे, क्या रहने वाला है इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। देखेंगे, पहला ऑप्शन दिया है संक्षिप्तीकरण, दूसरा दिया है वर्गीकरण, तीसरा दिया है खतौनी और चौथा दिया है प्रक्रियाकरण, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, तो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी खतौनी, ठीक है। इंग्लिश में बोले तो पोस्टिंग, ठीक है, इंग्लिश में बोले तो पोस्टिंग, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। इंग्लिश वाले स्टूडेंट देखते रहिएगा। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा आपकी स्क्रीन पर दिया है, क्वेश्चन दिया है खातों के शेष निकालने का अर्थ है, ठीक है, खातों के शेष निकालने का अर्थ है। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा।
इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे। खातों के शेष निकालने का अर्थ है, तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, डेबिट पक्ष एवं क्रेडिट पक्ष के योग में अंतर करना, ठीक है ना, डेबिट पक्ष एंड क्रेडिट पक्ष के योग में अंतर करना, ऑप्शन नंबर सी हमारा, डी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। इंग्लिश में बोले तो difference in total of debit and credit, ठीक है, इंग्लिश में बोले तो difference in total of debit and credit, option number D हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है खतौनी का अर्थ है व्यवहार को उल्लेखित करना। खतौनी का अर्थ है व्यवहार को उल्लेखित करना, तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी से बता देंगे, जल्दी से जवाब देंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी, एक खाते के डेबिट तथा दूसरे खाते के क्रेडिट पक्ष में, ठीक है ना, एक खाते के डेबिट तथा दूसरे खाते के क्रेडिट पक्ष में, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा। इंग्लिश में बोले तो debit in an accounts and credit in an other, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या रहने वाला है, नेक्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है निम्नलिखित में से किस खाता का नाम या जमा शेष हो सकता है। जल्दी से राइट राइट आंसर देंगे, जल्दी से राइट जवाब देंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है, निम्नलिखित में से किस खाता का नाम या जमा शेष हो सकता है। तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा दोस्तों, देख सकते हैं हम, हमारा जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, साझेदार का चालू खाता, ठीक है, साझेदार का चालू खाता, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा। अगर इंग्लिश में बोले तो पार्टनर्स करेंट अकाउंट, ठीक है, पार्टनर्स करेंट अकाउंट। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, खाता बही में लेन देन को अभिलेखित किया जाता है। खाता बही में लेन देन को अभिलेखित किया जाता है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे, जल्दी से बता देंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा। खाता बही में लेन देन को अभिलेखित किया जाता है, तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है ना, जो हमारा राइट आंसर रह सकता है वो क्या रह सकता है, ऑप्शन नंबर ए, क्रमानुसार क्रम में, ठीक है ना, क्रमानुसार क्रम में ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा। अगर इंग्लिश में बोले तो ए क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, ठीक है ना, A chronological order, option number A हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है विविध व्यय खाता का होता है, विविध व्यय खाता का होता है तो क्या होता है, जल्दी से राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे।
राइट आंसर देंगे जल्दी से। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है ना, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है उसको देख लेते हैं। दिया है विविध व्यय खाता का होता है, तो ठीक है, तो विविध व्यय खाता का क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा। केवल नाम प्रविष्टियां होती हैं, किसमें होती हैं? केवल नाम प्रविष्टियां होती हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। इंग्लिश में बोले तो only debit entries, only debit entries हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है नाम मात्र खाते का क्रेडिट शेष दर्शाता है, ठीक है ना, नाम मात्र खाते का क्रेडिट शेष दर्शाता है, क्या दर्शाता है? जल्दी से राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे। इसका क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, जल्दी से बता देंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है ना, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, व्यवसाय की आय, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा, व्यवसाय की आय, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है प्रारंभिक प्रविष्टि की खतौनी में लिखा जाता है। प्रारंभिक प्रविष्टि की खतौनी में लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है? राइट जवाब देंगे, इसका राइट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका? चार ऑप्शन दिए हैं आपके सामने, चार में से राइट आंसर क्या रह सकता है? तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है ना, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी शेष नीला, ठीक है, शेष नी अपॉइंट ला, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगर बोले तो बैलेंस बी एंड डी, ठीक है, B upon D, balance B upon D, ठीक है ना। अगला देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पर, उसको देख लेते हैं। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है खाता बही में पृष्ठ संख्या लिखी जाती है। खाता बही में पृष्ठ संख्या लिखी जाती है तो किसकी लिखी जाती है? खतौनी के समय, दूसरा ऑप्शन खाता बंद करते समय, तीसरा ऑप्शन खाता का शेष निकालते समय और चौथा ऑप्शन उपरोक्त सभी। जल्दी से राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे, क्या रहने वाला है। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, खतौनी के समय। खतौनी के समय खाता बही में पृष्ठ संख्या लिखी जाती है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा, all the time of posting, ठीक है ना, all the time of sorry at the time of posting, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? खाता बही में प्रख्या संख्या लिखी जाती है, ठीक है ना, प्रख्या संख्या लिखी जाती है। कह रहा है कि खाता बही में प्रख्या संख्या लिखी जाती है, तो किसमें लिखी जाती है? पहला ऑप्शन खतौनी के समय, दूसरा ऑप्शन खाता बंद करते समय, तीसरा ऑप्शन खाता का शेष निकालते समय, चौथा ऑप्शन ए सभी। तो जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे, क्या रहने वाला है।
तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा ना, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए, खतौनी के समय। ठीक है, खतौनी के समय ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहने वाला है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहने वाला है खतौनी के समय। ठीक है, अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, वह बही जिसमें एक व्यापारी के व्यवहारों को वर्गीकृत स्थायी रूप से लिखा जाता है, यह कथन किसका है? जल्दी से बताएंगे यह कथन किसका है, किसने दिया था ये कथन? चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन दिया है एलसी कॉपर एलसी क्रॉपर, दूसरा ऑप्शन दिया है बॉटली बॉय, तीसरा ऑप्शन दिया है मार्शल और चौथा दिया है रोलैंड। ठीक है, तो राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, जल्दी से बता देंगे। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे सभी बच्चे। तो दोस्तों देख सकते हैं इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? Option number A, L C Cropper. L C Cropper हमारा राइट आंसर रहेगा। एलसी क्रॉपर राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, छह हजार रुपए के मूल्य के माल के लिए श्याम ने एक आदेश प्राप्त हुआ, श्याम से एक आदेश प्राप्त हुआ, धनी किया जाने वाला खाता कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए श्याम का खाता, ऑप्शन नंबर बी विक्रय खाता, ऑप्शन नंबर सी माल खाता और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बता देंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, राइट आंसर क्या रहेगा इसका? देखेंगे ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा। ठीक है, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि कह रहा है कि रुपए छह हजार के मूल्य के माल के लिए, इसके यानी कि छह हजार रुपए के माल के लिए, ठीक है ना, श्याम से एक आदेश प्राप्त हुआ, यानी कि श्याम से कोई आदेश प्राप्त हुआ, कह रहा है कि धनी किया जाने वाला खाता, तो धनी किया जाने वाला खाता कोई है ही नहीं इसमें, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा। ठीक है, इनमें से कोई नहीं। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला हमारा आपकी स्क्रीन पर, ऑप्शन देखेंगे, क्वेश्चन दिया है हमारा, त्रिस्तंभीय रोकड़ बही में राशि स्तंभ का कौन सा क्रम अधिक उपयुक्त है? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी से बता देंगे। त्रिस्तंभीय रोकड़ बही में राशि स्तंभ का कौन सा क्रय क्रम अधिक है, ठीक है, अधिक उपयुक्त है। तो जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका? तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, बट्टा रोकड़ बैंक, बट्टा कामा रोकड़ कामा बैंक। ठीक है, अगर इंग्लिश में बोले तो discount cash bank, option number A हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लघु रोकड़ बही का शेष कहलाता है, लघु रोकड़ बही का शेष कहलाता है, क्या कहलाता है? जल्दी से राइट जवाब देंगे, इसका राइट आंसर देंगे, क्या रहने वाला है?
तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी आय, ठीक है, आय हमारा राइट आंसर रहेगा, इंग्लिश में बोले तो इनकम, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है क्रय बही में प्रविष्टि नहीं की जाती है। क्रय बही में प्रविष्टि नहीं की जाती है। चार ऑप्शन दिए हैं, राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी से बता देंगे। क्रय बही में प्रविष्टि नहीं की जाती है। देख सकते हैं दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा, रोकड़ बट्टा, ठीक है, रोकड़ बट्टा इंग्लिश में बोले तो कैश डिस्काउंट, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रय बही में लिखा जाता है, विक्रय बही में लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है, जल्दी से राइट जवाब देंगे, इसका राइट आंसर देंगे, क्या रहने वाला है इसका राइट आंसर जल्दी से बता देंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है ना, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो हमारा क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी, माल का उधार विक्रय, ठीक है। क्या लिखा जाता है विक्रय बही में, क्या लिखा जाता है, माल का उधार विक्रय लिखा जाता है, ठीक है, जो माल उधार में बेचते हैं उसको लिखा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, दिया है मुख्य जर्नल में रिकॉर्ड किया जाता है, मुख्य जर्नल में रिकॉर्ड किया जाता है, क्या रिकॉर्ड किया जाता है, इसका राइट आंसर देंगे सभी बच्चे, इसका राइट आंसर देंगे, राइट जवाब देंगे, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बताएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देख सकते हैं दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है ना, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा, option number C, option number C, किसी भी सहायक पुस्तक में ना लिखे जाने वाले व्यवहार, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पर, विक्रय बही के कुल योग की खतौनी की जाती है, ठीक है ना, विक्रय बही के कुल योग की खतौनी की जाती है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे। देख सकते हैं दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, विक्रय खाता के क्रेडिट पक्ष में, विक्रय खाता के क्रेडिट पक्ष में की जाती है, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहने वाला है दोस्तों, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पर, दिया है विक्रय वापसी बही में नहीं लिखा जाएगा, विक्रय वापसी बही में नहीं लिखा जाएगा, क्या नहीं लिखा जाएगा, जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे, इसका राइट आंसर देंगे, क्या रहने वाला है, विक्रय वापसी बही में नहीं लिखा जाएगा। देखो पहला ऑप्शन दिया है नकद बेचे गए माल की वापसी, दूसरा ऑप्शन दिया है नकद बेची गई संपत्ति की वापसी, तीसरा ऑप्शन दिया है उधार बेची गई संपत्ति की वापसी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, यही कोई नहीं लिखा जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, यही सभी, ठीक है, यही सभी। कह रहा है कि विक्रय वापसी बही में नहीं लिखा जाएगा, तो क्या नहीं लिखा जाएगा, एक को नहीं लिखा जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, यही सभी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, उसको देख लेते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिया है फर्नीचर विक्रेता द्वारा फर्नीचर का उधार विक्रय उल्लेखित होगा, इसमें होगा। जल्दी से इसका राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, इसका राइट जवाब देंगे, राइट आंसर देंगे, जल्दी से बता देंगे कौन सा राइट आंसर रहने वाला है इसका। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बता देंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है ना, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, विक्रय वही में, ठीक है। अगर इंग्लिश बोले तो sales book, sales book option number B हमारा राइट आंसर रहने वाला है दोस्तों, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है, सेल्स बुक, हिंदी में बोले तो विक्रय बही में, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है, और अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके हमारी वीडियो को लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा, ठीक है। और अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आपको सबसे पहले मिले, ठीक है। अच्छा दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले क्लास में।